हेलो फ्रेंड, आप लोगों मैं आज कुछ दिखा रहे हूँ, क्योंकि मैं अपने गाम आई हूँ, माईके में आई हूँ, अपने आज कुछ दिखाना चाहती हूँ, तो दिखा ते हूँ फटा-फट कीom यहाँ पर क्या क्या चीज है और कैसे कैसे हैं, होल?, अच्छा लगा यहां पर आके और घूमने में मुझे बहुत मजाया, तो देखे हम आएं अभी खेत में, तो देखे कितनी अच्छी हैं पर हमारी अभी खेत की यह गाउं की फसल है, ऐसे हो गए हैं, अभी गेहुन कहीं कहीं निकल गया है, और कहीं कहीं निकलने वाले हैं, तो देख सकते हैं यह मारी खेते हैं देखिए और इधर सानात में सब की एक जैसे ही खेती है ज्यादा लंबा चोड़ा नहीं है और इससे भी ज्यादा बड़ी बाती है कि यहां पर एक बहुत पुरानी मंदिर भी है चोटा सा शितला मता की और यह बर्गत की पेड़ है देखा रहे हैं दूर से दिखाते हैं देख सकते हैं यह बहुत बड़ा भी यह बर्गत का पेड़ है गुलर का पेड़ बोलता है कोई बर्गत का पेड़ बोलता है इतनी बड़ी है यहां पर बर्गत की पेड़ यह बहुत पुरानी पेड़ है बरसो बरसो तक की है अभी बह इस पेड में जो भी धागा और हम बाहनते हैं तो अपनी मनत्र यह पर केले के बरेक्षा इधर आई साइड में और वह जाम है आम है कि आम में ओ आगया फ्ल आगया है फूल आगया है अने वाला है आम लगने वाली है और देखिए गाव में ये भी चीज दिखाती है ये गोबर है गोबर कंडे जिसको बोलते हैं हम लोग तो इधर ऐसे ही ठोकते हैं केट खालिहान में कहीं कहीं भी ठोक दिये हैं लो ये गाव देहात में से कितेने दूर में गोबर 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 रखे हैं कंडे थाप थाप के लोगन रखे हैं लेखिए बारी की से यह सब सेम जैसे एक जैसे गोबर पाते हैं अर इसे बीवाड़ी बाती है मैंने बोला कि बर्गत बहुत पुरानी है मैं चलती पास से दिखाती हूं इसमें लोगन धागा बनते हैं लपेटते हैं यह बगीचे में है इसलिए ज्यादा लोग नहीं आते हैं फिर भी आते हैं तो देखें इसमें लोगन धागे ऐसे लपेटते हैं अपनी मनत पुरा होने के लिए और यह बहुत भी साल पेड़ है इतनी चोड़ी है इतनी लंबी माता जी के मन हो है कि यह से गेट लाइए यहां पर एक माता जी जंगल में बनी है शितला माता है और यहां पर यह प्याड के दिखिए सब दूरे से डाड़ फैली हुई है बहुत बहुत खेतों में दूर दूर चली गई है आगल में स्टसने और यहां पर इसके पास में रेलवेी स्टेशन निकली है बहुत आसogen देखिए हम लोगा खेच से ही पासने है रेलवेई स्टेशन ये रेलवेई स्टेशन की वह देख रहा है मैं तोड़ी सी और कर देती हैं कि दिक जाएगा आप लोगको ये रेलвेस प हर देखिएंग धुझाने वाली है अदमी बैठे लोग भी है जाने के लिए तो मैं अपने गाओं पर आई हूँ दोस्तों आप लोग पता ही था और मैं बताई दिया कि मैं कहाँ पर आई हूँ तो मैं आप लोग अपने गाओं के खेती वाड़ी और दिखाई और यहां के जो मनने आता है इस पेहर का यह भी दिखा दिया बता दिया और ज्यादा वीडियो लंबा नहीं करूंगे, यहीं वीडियो एंड करती हूं, खतम करती हूं, और आप लोग हमारे चैनल पर बने रहे, लाइक, शेयर, कमेंट ज्यादा से ज्यादा करते रहे दोस्तों, ताकि आप सभी का प्यार दुलार मिलता रहे, तभी तो मन लगेगा वीडियो डालने में नहीं, तो वीडियो डालो और कोई देखेगा नहीं, तो अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आप लोग ज्यादा से ज्यादा देखिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, तो वीडियो एंड करते हूं, तब तक के लिए बाई-बाई, खुश रहे है मस्त्री है, स्वस्त्री है, और फिर अगली वीडियो तक बने रहेगा, मैं फिर कोई जाओंगी, कहीं जाओंगी, तो दिखाओंगी, आप लोगों मैं क्या कर रहे हूं, कहां-कहां घूमी, क्या-क्या-क्या